Suramere majjapammadutthana veramani sikkhapadam samadiyami. Suramere majjapammadutthana veramani sikkhapadam samadiyami.
नहीं, तब Doctor Virendra Singh ने कर दिया।
बोले सर, बोले।
तो समण संघ क्या है, समण संघ की जरूरत क्यों पड़ी? समण संघ एक इतना बड़ा संघ है जो भगवान बुद्ध के पहले से भी, जो हमारे पूर्वज शनिवार के दिन सप्ताह में एक बार अपनी छोटी छोटी समस्या हो, पानी की समस्या हो या जानवरों की समस्या हो, उन दिनों जो भी समस्याएं रहती थी उनसे काम किया करते थे। उसी कॉन्सेप्ट को लेकर के, उसी चीजों को लेकर के, जुड़ने जुड़ाने की लेकर के कुछ लोगों ने हमारे समण संघ को ले लिया। मेरे समण संघ में कोई नेता नहीं होता है, कोई प्रधान नहीं होता है, कोई माला नहीं होता है, कोई चंदा नहीं लिया जाता है किसी तरीके का, सब समान है। SC ST OBC यानी बहुजन जो भी है हमारे, वो जन्म से ही समण है। आज पुराने लोग जो जुड़े हुए हैं वो समण संघ के बारे में बहुत अच्छी तरीके से उसके कॉन्सेप्ट के बारे में जानते हैं। जो नए लोग जुड़े हुए हैं वो समण संघ के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए यह है कि इसमें छोटे छोटे संगठनों की तरह नहीं है। ये संगठनों में एक प्रधान होता है, सचिव होता है, चंदा लिया जाता है, सामने माला मंच पहनाया जाता है प्रधान को, उसके बाद सदस्य होते हैं। लेकिन यहाँ पे इस तरह का कोई नहीं है, सब बराबर है। समण संघ में सभी बराबर हैं, किसी तरीके की कोई वो नहीं है, भेदभाव नहीं है कि ये बड़े हैं, ये छोटे हैं, ये ज्यादा ज्ञानी है, ये कम ज्ञानी है। सब बराबर में घेरे में बैठते हैं। जब कभी बैठकें होती हैं तो उस तरह से बैठक करते हैं। जब कभी कोई बात होती है, समस्याएं होती हैं छोटी छोटी, जैसे हमारी पराठा पार्टी है या और भी समस्याएं लेकर के हम लोग गांव में भी अब जाना शुरू कर दिए हैं, तो उसमें से गांव में भी और छोटे छोटे कस्बों में भी, शहरों में भी समण संघ की, जैसे चिकित्सकों की संगीत लखनऊ में हुई और नागपुर में अभी 2 अप्रैल को होने वाली है और जबलपुर में भी होने वाली है। इस तरह की पार्टियां, इस तरह की संगीत का आयोजन किया जा रहा है। समण संघ की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि वर्तमान समय में काफी दिनों से ये देखा जा रहा है कि हमारे संविधान में जो सुविधाएं थी, प्रदत्त सुविधाएं दी गई बाबा साहब के द्वारा, जो संविधान लिखा गया उसमें जो सुविधाएं थी उनको धीरे धीरे वर्तमान समय में उसको हटाया जा रहा है, कमजोर किया जा रहा है। संविधान की धाराओं को या लोगों के ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, उन अत्याचारों को, एट्रोसिटीज को कम करने के लिए संविधान की रिजर्वेशन जैसे है, प्रमोशन रिजर्वेशन है, नौकरियों में रिजर्व रही नहीं गया, प्राइवेटाइजेशन वगैरह सब हो रहा है। तो इसमें इसीलिए समण संघ में एक सब लोग जुड़ेंगे, एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे, इतना ज्यादा जुड़ेंगे कि मजबूर होकर के गवर्नमेंट जैसे 2 अप्रैल 18 को एट्रोसिटीज एक्ट में जो भी बदलाव किया गया था उसको 2 अप्रैल 18 को लोग जुड़े, जुड़ करके जो है उस एक्ट को गवर्नमेंट ने वापस किया। इसी तरीके से किसान भाइयों ने अपने, हालांकि उसमें बहुत किसान भाइयों का बलिदान हुआ और उसके बावजूद भी जो है जो सरकार ने उसको वापस लिया। तो इस तरह से छोटे छोटे और चीज देख लिए, कोई भी उद्देश्य हो, घर की सफाई के लिए, घर मकान बनाने के लिए, एक छोटी छोटी ईंटों से मिलकर के मकान बनते हैं और हमारे जंगलों में पशु पक्षी भी जुड़ करके रहते हैं। जो जुड़ के रहेंगे तभी वो सफल होते हैं, अपने उद्देश्यों की पूर्ति करते हैं। अब इसीलिए जो है हम सब लोग जो है अगर जुड़ेंगे तभी अपने उद्देश्य की पूर्ति कर पाएंगे, नहीं जुड़ेंगे तो इसी तरीके से परेशान रहेंगे। जैसे इस समय जो भी सेवा में है वो भी परेशान है, आगे आने वाली पीढ़ियां, जो आगे आने वाले बच्चे हैं, उनके लिए किसी तरीके का कोई नौकरी वगैरह में कोई रिजर्वेशन जैसे था, बाबा साहब ने संविधान में कोई रिजर्वेशन सौगात नहीं दी गई थी, बराबरी के लिए दिया गया था, क्योंकि हम बरसों से जो है प्रताड़ित रहे हैं, बरसों से हमें सताया गया है। तो इसीलिए जो है उसमें भी जब प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा तो प्राइवेट कंपनियां जो खरीदेगा, जो विभाग खरीदेगा आदमी, वो अपने लोगों को रोजगार पहले देगा, तब बाद में कभी मौका लग गया तो शायद मिल जाए, तो क्यों प्राइवेट में तो रिजर्वेशन है नहीं, सब चीजें खत्म हो गई हैं। इसलिए जुड़ने जुड़ाने की मुहिम को और तेज करना होगा। जैसे अभी डॉक्टर वीरेंद्र सिंह ने बताया और लोगों ने भी बताया कि जुड़ने जुड़ाने की इसके पहले भी कॉन्सेप्ट में सुधीर राज सर तरह तरह के उदाहरण दे करके जुड़ने जुड़ाने की मतलब प्रक्रिया को तेज करने के लिए लगातार डेली अपना कॉन्सेप्ट में जोड़ देते हैं। इसलिए हम सबसे यही अनुरोध है, जो नए लोग जुड़े हैं उन सबसे कि कॉन्सेप्ट को अभी सुधीर राज सर भी आएंगे, वो बताएंगे बेहतर रूप में अच्छी तरीके से। लेकिन एक आदमी अगर 10 को जोड़ेगा तो धीरे धीरे चैन बढ़ती चली जाएगी, तो एक बहुत बड़ा कारवां जुड़ जाएगा, बहुत लोग जुड़ जाएंगे। जैसे 33-34 करोड़ लोग हम हैं, 34-35 करोड़ लोग भारतवर्ष में हम हैं, अगर उसमें से साल दो साल के अंदर 10 करोड़ लोग भी जुड़ गए तो बहुत बड़ा संख्या बल होगा। तो जिससे आने वाली समय में जो भी सरकारें होंगी वो हमसे पूछ करके ही काम करेंगी, कहेंगी कि भाई आप क्या चाहते हो। इसी के साथ जुड़ने जुड़ाने की मुहिम को हम सब लोग ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ें और तेज करें। जब जोड़ेंगे तभी सफलता प्राप्त होगी। जय भीम, नमो बुद्धाय।
साधु
साधु साधु
बहुत सर, साधु
साधु,
बहुत बढ़िया।
साधु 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 साधु
साधु साधु साधु।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
sangha शरणं गच्छामि।
sangha शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।